अब हम पढ़ेंगे चतुर्भुज के विशिष्ट प्रकार। हमने दो प्रकार पढ़े हैं, पहला था उत्तल चतुर्भुज और अवतल चतुर्भुज। उत्तल चतुर्भुज में चतुर्भुज का जो प्रत्येक अंतःकोण होता है वो एक सौ अस्सी अंश से कम होता है और उन्हीं को हम ज्यामितीय गणित के अंतर्गत पढ़ते हैं। तो इसके प्रमुख प्रकार जो हैं वो निम्नलिखित हैं। देखते हैं समलंब चतुर्भुज के बारे में। तो समलंब चतुर्भुज ऐसा चतुर्भुज होता है जिसकी सम्मुख भुजाओं का एक युग्म समांतर हो, समलंब कहलाता है। तो देखो इसमें ये आपका चित्र बना हुआ है, ये क्या है, समलंब चतुर्भुज है। इसमें जो आमने सामने की दो भुजाएं हैं ये समांतर होनी चाहिए, केवल एक युग्म समांतर हो, ये सी कंडीशन दी गई है। बाकी कोई भी कोण चाहे जैसा हो, बस दो जो रेखाएं हैं आपकी आमने सामने की कम से कम वो बराबर होनी चाहिए, समांतर होनी चाहिए। नेक्स्ट है इसका देखो क्षेत्रफल देखेंगे। क्षेत्रफल आपका दिया गया है कि क्षेत्रफल ए प्लस सी बटे दो गुणे एच। तो ए आपका क्या है, ए है पहली भुजा जो आपकी समांतर है सम्मुख भुजा की, पहली भुजा ए हो जाएगी, दूसरी भुजा आपकी सी हो जाएगी। तो जो समांतर भुजाएं हैं उनका योग करके आधा कर देना है और गुणे इसकी ऊंचाई, यानी कि दो समांतर जो रेखाएं हैं आपकी उनके बीच की दूरी, तो उनकी बीच की दूरी ऊंचाई कहलाती है। तो ऊंचाई और गुणे समांतर रेखाओं का योग बटे दो, इतना कर देंगे तो क्या है, क्षेत्रफल आपका हो जाएगा। परिमाप की बात करेंगे तो परिमाप क्या है, इसमें जो है चारों भुजाएं बराबर कोई नहीं होती, सब असमान भुजाएं होती हैं, इसलिए इसमें परिमाप आपका जब चारों भुजाएं आपको मालूम होंगी तभी निकाल सकते हैं। तो A plus B plus C plus D है ना, इसमें चारों भुजाएं क्या है, चारों भुजाओं का योग आपका परिमाप हो जाएगा। इसी प्रकार से देखेंगे ये दूसरा वाला चित्र देखो दिया गया है, इसमें क्या है, ऊपर की और नीचे की समांतर रेखाएं हैं, इसमें देखो दाएं बाएं की समांतर रेखाएं हैं। तो कोई एक युग्म जो है समांतर होना चाहिए तो वो समलंब होता है, कोण चाहे जैसा हो। दूसरा है समांतर चतुर्भुज। अब ये समांतर चतुर्भुज क्या होता है कि समांतर चतुर्भुज भी एक समलंब ही है। क्या है, समलंब ही है। समांतर चतुर्भुज में सम्मुख भुजाओं के दोनों युग्म बराबर होते हैं। उसमें क्या था, समांतर भुजाओं का एक युग्म समांतर था और इसमें दोनों युग्म क्या है, समांतर होने चाहिए, तभी वो क्या है, समांतर चतुर्भुज कहलाएगा। इसमें देखो ऊपर की भुजा नीचे की भुजा से क्या है, समांतर है कि समांतर है, दाएं की भुजा बाएं की भुजा से समांतर है, है ना। तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि ये क्या है, समांतर चतुर्भुज है। इसी प्रकार से इस वाले चित्र में देखो ये आमने सामने की भुजाएं क्या हैं, समांतर हैं, तो इसलिए ये क्या है, समांतर चतुर्भुज है। और इसमें जो है हम क्षेत्रफल की बात करेंगे तो लंबाई गुणे चौड़ाई से काम चल जाएगा। लंबाई गुणे चौड़ाई कर दीजिए, ये इसका क्षेत्रफल हो जाएगा। और परिमाप टू लंबाई प्लस चौड़ाई, ये बिल्कुल आयत के क्षेत्रफल की तरह से कार्य कर सकता है, कोई दिक्कत नहीं।
इसके बाद है आयत का। तो आयत क्या होता है? आयत एक ऐसा समांतर चतुर्भुज है जिसका प्रत्येक कोण समकोण होता है और इसकी सम्मुख भुजाएं समान होती हैं, यानी बराबर होती हैं। ठीक, तो सम्मुख भुजाओं की जो लंबाई होती है वो बराबर होती है और इसका प्रत्येक कोण नब्बे अंश का होता है। यानी अंतः कोण की बात करें तो ये वाले कोण जो है क्या होते हैं, बराबर होते हैं और बराबर होते हैं और नब्बे अंश के होते हैं। ठीक, तो ये चीज़ें इसमें आ जाती हैं। प्रत्येक कोण नब्बे अंश का और प्रत्येक आमने सामने की जो भुजाएं होती हैं वो बराबर होती हैं, सम्मुख भुजाएं बराबर होती हैं। क्षेत्रफल इसका होता है लंबाई गुणे चौड़ाई, एल इंटू बी, और परिमाप होता है दो लंबाई प्लस चौड़ाई, है ना। तो चलते हैं नेक्स्ट पर। चौथा पॉइंट है आपका सम चतुर्भुज। अब सम चतुर्भुज क्या होता है? ऐसा समांतर चतुर्भुज जिसकी सभी भुजाएं बराबर होती हैं, यानी चारों भुजाएं आपकी क्या है, बराबर हैं, तो आपका क्या होगा, समचतुर्भुज होगा। चारों भुजाएं समांतर, चारों भुजाएं समान होती हैं और समांतर तो बात करें, समांतर दो भुजाएं सम्मुख भुजाएं समांतर होंगी, है ना। इसमें देखो क्षेत्रफल की बात करेंगे तो क्षेत्रफल है विकर्णों का गुणनफल और बटे दो। अगर इसमें विकर्ण दिए गए हैं, विकर्ण क्या होते हैं, सम्मुख शीर्षों को मिलाने वाली रेखा, विकर्ण जो होते हैं उनका गुणनफल कर दीजिए और दो से भाग कर दीजिए, तो वही आपका क्या है, क्षेत्रफल आ जाएगा। और परिमाप फोर ए होता है, इसमें चारों भुजाएं समान होती हैं तो परिमाप आपका चार गुणे भुजा हो जाएगा सम चतुर्भुज में। इसके बाद है वर्ग। वर्ग एक ऐसा चतुर्भुज है जिसका प्रत्येक, जिसकी प्रत्येक भुजा, यहाँ पर जिसकी, जिसकी प्रत्येक भुजा समान तथा प्रत्येक कोण नब्बे अंश का होता है वो वर्ग कहलाता है ना। प्रत्येक कोण नब्बे अंश का और प्रत्येक भुजा समान होती है तो वो वर्ग कहलाता है। और वर्ग का क्षेत्रफल होता है भुजा square यानी भुजा गुणे भुजा, और परिमाप भुजा चार गुणे भुजा होता है। तो इस प्रकार से ये आपको छह प्रकार के चतुर्भुज के बारे में जानकारी हो गई है।